आप सबका एक बार फिर से स्वागत है क्रेजी रैंबलर के इस नए वीडियो में इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें चलिए अपने आज के वीडियो को शुरू करते हैं कभी कभी हमें जीवन में अकेले लड़ने की आविशक्ता होती है ये कहानी एक ऐसे ही लड़के की है जो अपने लक्षे की और आगे बढ़ने के लिए अपनी अकेले पन को एक सुनहरा अफसर बना लेता है एक समय की बात है एक छोटे से गाउं में एक लड़का रहता था वो बहुत सपने देखता था और अपने लक्षे की प्राप्ती के लिए प्रयास करने का निरंतर जिमून रखता था परंतु उसके पास ना कोई साथी था ना कोई गाइड करने वाला था उसके परिवार में भी उसके सपनों को समझने वाला कोई नहीं था इसलिए उसे लगता था कि वो अकेले पन की जंजीरों में बंद चुका है और उसके सपने हमेशा अधूरे रह जाएंगे फिर भी उसने निरंतर मेहनत की और अपने आत्म विश्वास की आवाज से खुद को बुलंद किया उसकी इच्छा शक्ती और संगर्ष ने उसे सही दिशा में आगे बढ़ने की शक्ती दी एक दिन उसे अपने गाउं के बाहर एक पुस्तकाले का पता चला वो आश्चरे चकित हुआ क्योंकि उसे पहले कभी भी ऐसी जगा नजर नहीं आई थी धीरे धीरे उसने उस पुस्तकाले के दरवाजे पर कदम रखा वहाँ जाकर उसने देखा कि लोग पुस्तकों के बीच खोई रहते हैं और वहाँ की शान्ती पून्ता और ज्ञान के वातावरन ने उसे संतुष्ट कर दिया अपनी उत्कृष्टता को पहचानते हुए उसने ये निर्ने किया कि वो पुस्तकाले में समय बिताएगा धीरे धीरे वो पुस्तकाले की विभिन किताबों को पढ़ने लगा और नई दुनिया की खोज में निकल पड़ा कई दिन बिताने के साथ साथ उसका ग्यान बढ़ता गया और वो अच्छे लेखकों और दर्शकों के साथ रिष्टे बनाने लगा इसी के साथ उसने लिखने का भी मन बना लिया उसने कई लेख लिखे जिसमें से उसका एक लेख प्रकाशित हुआ और उसे अफसर मिला अपने लेख की ये कौशल को दुनिया के सामने प्रदर्शित करने का वो लड़का जिसने कभी अकेले पन को एक रुकावट समझा था अब एक प्रेड़ना दायक उधारन बन गया में ये सीख मिलती है कि अकेले पन को एक सुनहरा अफसर बनाने के लिए हमें संघर्ष करना चाहिए हमारा समर्पन और मिहनत हमें अपने लक्षे की प्रापती की और आगे बढ़ने में मदद करता है आज के वीडियो में बस इतना है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो या इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक और कोमेंट करें साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इसी तरह के और वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें